नमस्कार, मैं मनीष कुमार सिन्हा अपने चैनल Sapno ki padhai के माध्यम से आधुनिक भारत पर विश्लेषणात्मक रूप से परिचर्चा करूंगा, जो आगामी परीक्षा, आगामी bpsc68th परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी, ना सिर्फ पीटी के मामलात में, साथ-साथ मेंस के मामलात में भी। आज जो मैं चर्चा आपके सामने करने जा रहा हूं वो अंग्रेजों के आगमन के साथ कर रहा हूं और आज का जो विषय है वो इस विषय से शुरू होता है कि भारत पर व्यापार करने में अंग्रेजों को अप्रतिम सफलता क्यों और कैसे मिली। तो सबसे पहली बात यह है कि भारत पर व्यापार करने के लिए एकमात्र इंग्लैंड जैसे देश भारत नहीं आई थी। इंग्लैंड के साथ साथ कई यूरोपियन कंट्रीज भी भारत व्यापार करने के लिए आई थी। यहाँ तक इटली और स्पेन भी आई थी जो भारत पहुंच नहीं पाई थी। लेकिन इसके साथ साथ इस समय पुर्तगाल, डच जो है, फ्रांस जो है, भारत पर व्यापार करने के लिए अग्रसर थी और व्यापार करने के लिए आई हुई थी। लेकिन इन सभी यूरोपियन कंट्रीज के को ध्यान में रखते हैं तो सबसे ज्यादा जो सफलता मिली है वो मिली है इंग्लैंड को। इंग्लैंड, इसका मुख्य कारण क्या रहा कि इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी सैनिक शक्ति का भी प्रदर्शन किया और राजनैतिक शक्ति का भी प्रदर्शन करते हुए कामयाबी को हासिल की। भारत में अगर सबसे पहले आने वाला जो यूरोपियन था, व्यापारी था, वो था मिले-, मिल्डन हॉल, जो 1599 में दुस्साहसी, अ, कदम उठाया था और वो भारत पहुंचा था। इसके पश्चात अगर बात की जाए, जैसा कि आप सभी, हम सभी जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में 1600 ईस्वी में आई थी और इस समय इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम के द्वारा चार्टर वन प्राप्त करते हुए ईस्ट इंडिया कंपनी भारत पर व्यापार करने के लिए आई थी। 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को ईस्ट इंडिया कंपनी भारत पर व्यापार करने के लिए अग्रसर थी। अब देखिए, दूसरी सबसे बड़ी कारण यह रही कि इतनी बड़ी सफलता अंग्रेजों को कैसे मिली। तो व्यापार को ध्यान में रखा जाए तो अंग्रेजों ने सिर्फ भारत को ध्यान में नहीं रखा, उन्होंने एशियाई वस्तुओं के ऊपर ध्यान में रखा और सर्वप्रथम अंग्रेजों ने मसाला के व्यापार पर काम किया। अंग्रेजों ने इंडोनेशिया से काली मिर्च का व्यापार किया और जैसे धीरे-धीरे कॉटन यानी कप-, कपड़ा का जानकारी और उसकी अहमियत को समझना शुरू किए अंग्रेज, तब भारत की वस्तुएं यानी कपड़ा का व्यापार करना आरंभ कर दिया। इस क्रम में भारत पर इस वक्त मुगल शासक जहांगीर शासन कर रहा था और एलिजाबेथ प्रथम के चार्टर वन प्राप्त करते हुए भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार करने के लिए आई। चार्टर वन के अनुसार से ईस्ट इंडिया कंपनी को महज 15 वर्षों के लिए व्यापार करने की अनुमति प्रदान की गई थी, लेकिन 1608 ईस्वी में इसे परिवर्तन करते हुए यह समय अनिश्चित काल तक कर दिया गया।
1600 ईस्वी में ही, सोलहवीं सदी में ही, या आप कह सकते हैं कि सोलहवीं सदी में ही सर विलियम हॉकिंस जो भारत आया और मुगल शासक जहांगीर से व्यापार करने की अनुमति प्राप्त करने का प्रयास किया, परंतु उस वक्त पुर्तगालियों के षड्यंत्र के वजह से सर विलियम हॉकिंस को खाली हाथ वापस लौटना पड़ा। वहीं दूसरी तरफ 1611 ईस्वी में, 1611 ईस्वी में तक जो है अंग्रेज मछलीपट्टनम में अपनी एक कारखाना खोलने में कामयाब हो गई थी। इसी समय 1611 ईस्वी में ही कैप्टन मिडल्टन ने पुर्तगालियों की जहाजी बेड़ा को प्राप्त कर दिया, जिससे प्रभावित होकर जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने की अनुमति दी और सूरत, गुजरात के सूरत में का कारखाना खोलने की अनुमति भी प्रदान किया। ये एक साहसिक कदम था और ये सबसे पहली सबसे बड़ी सफलता जो है अंग्रेजों को मिली, ईस्ट इंडिया कंपनी को मिली कि जहांगीर से आज्ञा प्राप्त करने के पश्चात गुजरात के सूरत शहर में कारखाना खोलने की अनुमति मिली और 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने कारखाना सूरत में स्थापित भी किया। और इसके आगे की जानकारी हम आधुनिक भारत की एपिसोड संख्या दो में करेंगे, जिसमें हम हॉकिंस और थॉमस रो के बारे में जानकारी देंगे कि वो कब आए, क्या काम किया और किस प्रकार से उनका आगे का सफर रहा है। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।